Hey guys, welcome back to my channel Nousheen Khan. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे एंड सेफ होंगे अपने अपने घर पर। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को शेयर कर दे। अगर आप पहली बार आए हैं एंड पहली बार नहीं आए हैं तो तब भी लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी Swiss Beauty airbrush finish full coverage foundation का रिव्यू। साथ साथ मैं आप सबके साथ इसके कंपैरिजन रिव्यू वीडियो भी शेयर करने वाली हूँ। इसका कंपैरिजन रिव्यू वीडियो मैं कर रही हूँ आज आपके साथ faces Canada foundation के साथ। faces Canada foundation जो न्यूली लॉन्च हुआ है and three in one foundation है। ये दोनों ही foundation अभी हाल ही में न्यू लॉन्च हुए हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन दोनों का कंपैरिजन रिव्यू वीडियो आपके साथ शेयर किया जाए ताकि आपको पता चले कि इन दोनों फेज इन दोनों फाउंडेशंस में से हमें एक पिक करना हो तो हम कौन सा foundation पिक कर सकते हैं। अगर मैं दोनों ही foundation की बात करूं तो मैं सबसे पहले जो foundation की बात करना चाहूँगी वो है faces Canada के बारे में। तो आइए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं faces Canada फाउंडेशन के बारे में। I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक पसंद आया होगा, तो टॉपिक सुनकर ही आप लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Faces Canada three in one foundation के बारे में। इस Faces Canada three in one foundation ये क्लेम करता है कि twenty four hours aloe hydration रखता है, ऑयल फ्री मैट foundation है। ये मैट foundation है, एस पी एफ थर्टी के साथ आता है। ये हमें sunscreen S P F thirty देता है and twenty four hours moisturise रखता है हमारे स्किन को। ये हमारे जो ब्लेमिशेस होते हैं ब्लेमिशेस होते हैं उनको कंसील करने में हेल्प करता है, ब्लर करता है स्पॉट्स को एंड कवरेज डार्क सर्कल्स जो होते हैं उसको कवर करता है हमारे। एंड इसमें विटामिन सी है for brightening look skin and इसमें एलोवेरा है फॉर ऑल डे हाइड्रेशन के लिए। सो, ये सारी चीज़ें जो है बहुत ही अच्छी होती है हमारे स्किन के लिए गाइस। ये सारे इसके क्लेम है। ये सिल्की क्रीमी टेक्सचर में आता है, ये light weight formula and comfort के साथ आता है, ये ऑयल फ्री फार्मूला के साथ है। सो, ये जो इन्फॉर्मेशन है गाइज़ ये इस foundation का है जो इसने क्लेम किया है, बट एक्चुअली में क्या है या दोनों ही फाउंडेशंस के मैं क्लेम पहले आपको बताऊंगी कि ये ये foundation ये क्लेम करता है। एंड में मैं आपको अपना रिव्यू बताऊंगी कि मुझे कौन सा पर्सनली मुझे कौन सा इन दोनों फाउंडेशंस में से पसंद है। बट पहले मैंने इसके क्लेम्स आपके सामने रखे कि इसके क्लेम्स है ये कि ये ये foundation क्लेम करता है कि ये ऐसा foundation है। अगर मैं इसकी कंसिस्टेंसी की बात करूँ तो ये बहुत ही नॉर्मल कंसिस्टेंसी के साथ है एंड ये एक मैट foundation है। इसका जो क्रीम टेक्सचर है वो बहुत ही क्रीमी है। ये लाइट वेट है या नहीं? ये लाइट वेट है गाइज, ये लाइट वेट फार्मूला के साथ आता है एंड ये ऑयल फ्री है ताकि जो हमारे हमारे स्किन है, जो ऑयली स्किन होती है वहाँ पे कहीं पे भी ऑयल ना आ पाए, वो मैट रहे। मैट foundation है ये, ऑयली स्किन के लिए बहुत ही अच्छा एंड हेल्दी है। इसमें विटामिन सी है वो हमारी स्किन को लाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग देने के लिए। एलोवेरा है, एलोवेरा बहुत सारे स्किन पे बहुत ज़्यादा सूट करता है एंड बहुत सारे स्किन पे नहीं भी सूट करता, बट मोस्टली ये सूट करता है। ये हमारे स्पॉट्स को, ब्लेमिशेस को मतलब कंसील कर देता है डार्क सर्कल्स को कवर करने में हेल्प करता है। तो ये जो चीज़ें हैं, कुछ कुछ चीज़ें इसकी बहुत सही है गाइस। एंड में मैं आपको बताऊंगी कि ये बिल्कुल परफेक्टली जो क्लेम करता है वो है या नहीं। अब मैं हम बात कर लेते हैं एयर ब्रश foundation के बारे में, Swiss beauty air brush foundation के बारे में। तो आइए। सो गाइस, जो Swiss beauty air brush finish foundation है ये क्लेम करता है कि आप किससे क्यों प्यार कर सकते हो इस foundation से। ये जो foundation है ये फुल कवरेज foundation है। सो, ये फुल कवरेज है या नहीं ये मैं आपको एंड में बताऊंगी गाइज। एंड ये आपको eight hours you know stay power देता है। ये कंसील करता है आपके इम्परफेक्शन एंड ब्लेंड्स करता है beautifully into your skin. Light weight formula के साथ ये foundation आता है। ये twenty four hour you know range of coverage twenty four hour foundation है। ये फुल कवरेज foundation है अप टू एट आवर्स। ये सारे इसके क्लेम है। ये you know hyaluronic acid है इसमें एंड आपकी स्किन को नरिश करने में, इवेंट करने में, योर आपकी स्किन को इवन आउट करने में हेल्प करता है। Flawless and natural matte finish देता है। ये इसमें कोकोनट वाटर है, aloe vera and vitamin E है गाइस। सेम आप कुछ नोटिस कर रहे हैं कि इन दोनों ही फाउंडेशंस में एक चीज़ कॉमन है। वो चीज़ कॉमन ये है कि दोनों में ही जो विटामिन ई है एंड दोनों ही एक मैट foundation है, दोनों में जो एलोवेरा है। तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं इसमें नॉर्मल है यानी सेम है। तो मैंने इसी के लिए सोचा था कि इनके इंग्रेडिएंट्स मोस्टली सेम है, लेकिन इसके क्लेम्स उसमें है कि वो आपको मीडियम कवरेज देता है एंड ये आपको फुल कवरेज देता है। कोकोनट वाटर है एंड ये आपके स्किन को इवन टोन करता है गाइस। एंड अगर हम इसके शेड के बारे में बात करें तो इसमें सिक्स शेड्स है, ऐसे ही इसमें एट शेड्स है, बट अवेलेबल अभी सिक्स शेड्स है। तो मैंने इसका शेड गाइड भी किया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा। एंड ऑल्सो गाइस, मैंने faces Canada के भी शेड गाइड किया है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा और इसका भी, दोनों का शेड गाइड का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। सो, इसके जो क्लेम्स थे वो भी मैंने आपको बता दिया है। अगर हम दोनों के प्राइस की बात करें तो दोनों का प्राइस जो है वहाँ पे मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी। दोनों का प्राइस ऑलमोस्ट सेम रेंज पे आता है। अगर मैं foundation की बात करूँ तो दोनों ही foundation अपने अपने जगह पे बहुत अच्छे हैं। faces Canada foundation जो है वो आपको मीडियम कवरेज देता है, जबकि swiss beauty की कवरेज जो है इससे थोड़ी सी ज़्यादा है। फुल कवरेज मैं नहीं कहूँगी गाइस, बट हाँ थोड़ा सा ज़्यादा है। डज़न्ट मीन कि फुल कवरेज है। तो ये जो एक क्लेम है ये थोड़ा सा मुझे अलग लगा। हो सकता है हम इसे बिल्ड करें तो ये फुल कवरेज बन जाए, बट हाँ faces Canada से अगर हम कवरेज की बात करें थोड़ा ज़्यादा कवरेज है। एंड दोनों ही foundation अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। दोनों ही मैट foundation है गाइस। ऑयली स्किन के लिए बेस्ट है, कॉम्बिनेशन स्किन वाले भी इसे यूज़ कर सकते हैं, इवन नॉर्मल स्किन टोन वाले भी इसे अच्छे से मॉइस्चराइज करके यूज़ कर सकते हैं। ड्राई स्किन वाले इसे मत यूज़ करें। हाँ, अगर आपकी समर्स में स्किन उतनी ज़्यादा ड्राई नहीं रहती है तो आप फेस ऑयल लगा के और मॉइस्चराइज़र लगा के इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप मुझसे मेरा पर्सनल फेवरेट foundation पूछेंगे तो दोनों ही मुझे बहुत पसंद है, बट uh, मेरी स्किन ऑल्सो एक ड्राई स्किन है, बट हाँ समर्स में मैं मैट foundation यूज़ कर लेती हूँ। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मैं इनमें से कौन सा foundation यूज़ करना चाहूँगी रेदर देन मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगी गाइज़, मुझे swiss beauty वाला foundation ज़्यादा बेटर लगा इवन faces Canada foundation से। मैं ऐसा नहीं कहूँगी वो ख़राब है, बट हाँ उससे बेटर swiss beauty foundation है। तो अगर आपको कोई अच्छा foundation चाहिए swiss beauty के साथ जा सकते हो। अगर आपको faces Canada लेना है आप वो भी ले सकते हैं, बट मैं अपना पर्सनल ओपिनियन आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दोनों में से मेरा जो अभी फेवरेट है वो है Swiss beauty airbrush foundation. अगर आपको faces Canada लेना है do try this foundation, इसमें भी कोई ख़राबी नहीं है, बट मैंने अपना पर्सनल फेवरेट बताया। आप अपना पर्सनल फेवरेट मुझे कमेंट करके कमेंट डाउन ज़रूर कीजिएगा। एंड गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।